Hello friend, welcome back to my YouTube channel on Examo24। Friend, आज हम लोग मद्य निषेध सिपाही के लिए तीसरा सेट बनाएंगे। इससे पहले मैंने दो सेट करवा रखा है, तो आप वो वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए इस सेट को स्टार्ट करते हैं। अंक भरना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्नेह करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तालाब का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? इसका हो जाएगा option number A, Pushkar. Next देखते हैं, निम्न में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तपाक। दिव्यंगत का समानार्थी शब्द क्या होगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्वर्गवासी। निम्नलिखित पत्रिकाओं में भारतेंदु हरिश्चंद्र में कौन सा पत्रिका प्रकाशित किया था? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कवि वचन सुधा। शुद्ध वाक्य का चयन करें, इनमें से कौन सा शुद्ध है ये बताना हो, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, समाज की वर्तमान दशा चिंताजनक है। निम्न से तत्सम शब्द कौन सा है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भविष्य। अस्थाई भावों की संख्या कुल कितनी है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 9। प्रश्न में दिए गए शब्द में प्रयुक्त संधि के प्रकार का चयन उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से कीजिए। स्वार्थ, तो स्वार्थ कौन सा संधि है ये बताना है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दीर्घ संधि। निम्नलिखित प्रश्नों में शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, इसमें से बताना है कि कौन सा शुद्ध वर्तनी है। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संन्यासी। Choose the passive form I shall write a letter, इसका पैसिव फॉर्म बताना है, तो इसका हो जाएगा option number B, a letter will be written by me. Choose the correct translation of the following sentence, the people of all religion live here. इसका बताना है कि सही ट्रांसलेशन क्या होगा हिंदी में, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यहाँ सभी धर्मों के लोग रहते हैं। Choose the correct from the verb, इसमें से वर्ब कौन सा सही है तो वहाँ पे ये पुट करना है। My parents blanks here 2 month ago, तो इसका हो जाएगा option number A, came. Select the correctly spelled word, इसमें से कौन सा सही बताना है, तो इसमें हो जाएगा option number B, calendar, C A L E N D A R. Next देखते हैं, read the poem given below and answer the question that follow by choosing the most appropriate option given against each. यहाँ पे इस पोएम को पढ़ना है और उसके बाद यहाँ पे नीचे में क्वेश्चन दिया गया है कि babies there sing a song with, तो यहाँ पे इसका कौन सा होगा फिल इन the blanks बताना है। तो पहले पोएम पढ़ लेते हैं, उसके बाद उसका ऑप्शन टिक करेंगे। Is this a holy things to see in a rich and fruitful land, babies reduce a misery feed with cold and usurious hand. Is that trembling a cry a song, can it be a song of joy and so many children poor. It is a land of poverty and their sun does never shine. आगे बढ़ते हैं।
And their field are brake and bare and their away are filled with horns. It is eternal winter there and where earth the sun does shine and where earth the rain does fall, baby can never hungry there, no poverty the mind appall. यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ते हैं, babies there sing a song with, baby जो है गाना गा रहा है, कैसे गा रहा है? तो यहाँ पे हो जाएगा option number D, trembling cry. Next देखते हैं, ये मैथ का क्वेश्चन है। ए बी सी डी और ई का माध्य 28 है, यदि ए सी और ई का माध्य 24 है तो बी और डी का माध्य कितना होगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 34। एक समचतुर्भुज की परिमाप 80 सेंटीमीटर है और एक कोण 45 डिग्री है, तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ए 12 दिन में एक निश्चित कार्य कर सकता है, बी ए की तुलना में 60% अधिक कार्यकुशल है, बी को उसी कार्य को पूरा करने में कितना समय लगेगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 7.5 दिन। 9, 14 और 19 में चौथा अनुपात क्या होगा? इसमें अनुपात निकालना है तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 154। सात संख्याओं के समुच्चय का माध्य 81 है, यदि किसी एक संख्या को हटाया जाता है तो शेष संख्या का माध्य 78 हो जाता है, तो हटाई गई संख्या का मान क्या होगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 99। परिवार में 2 दादा दादी, 4 माता पिता और 6 नाती पोते हैं। दादा दादी की औसत आयु 70 वर्ष है, माता पिता की आयु 40 वर्ष है और पोते की आयु 12 वर्ष है। परिवार की औसत आयु क्या है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 31 वर्ष। ये सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन दिया गया है तो इसका मैं आंसर बता देता हूँ। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 4/3। आगे देखते हैं, दो उम्मीदवारों के एक चुनाव में डाले गए कुल वोटों का 30% वोट पाने वाले उम्मीदवार 16,000 वोटों से पीछे रह गया है, कुल कितने वोट डाले गए थे ये बताना है। तो यहाँ पे हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 40,000। एक 16 सेंटीमीटर लंबी एवं 13.5 मीटर चौड़े कमरे का 15 रुपये प्रति मीटर के 75 सेंटीमीटर चौड़े कारपेट से कवर करने का कितना खर्च होगा? यहाँ पे खर्च बताना है कितना रुपीज होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 4320। आगे यहाँ पे एक डीआई का क्वेश्चन दिया गया है, तो तालिका दिया गया है यहाँ पे, और यहाँ पे बताना है आपको कि किस राज्य में दालों का उत्पादन सबसे अधिक था, तो इसका हो जाएगा option number D. N H four C L में निम्न प्रकार के बंध होते हैं, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए विद्युत संयोजक, सहसंयोजक तथा उपसहसंयोजक बंध। ड्राई कोल्ड है तो इसका हो जाएगा option number A carbon dioxide. नाभिकीय अभिक्रिया में यहाँ पे दिया गया है, अभिक्रिया करवाया गया है और इसमें पूछा है कि ए और जेड का मान क्या होगा, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
शून्य समूह किसने प्रस्तावित किया था? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रैमसे ने। रेडियम का अर्ध आयु 1580 वर्ष है, यह कितने वर्ष उपरांत एक बटा सोलह भाग अवशेष रहेगा? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 6320 वर्ष। आवर्त सारणी में तत्वों का अधात्विक गुण घटता है, तो हम लोग अगर दाएं से बाएं जाते हैं तो इसका अधात्विक गुण घटता है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। निम्न में से अम्लीय ऑक्साइड है, इनमें से अम्लीय ऑक्साइड कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सी ओ टू। गैस को सी ए ओ से क्रिया करते हैं तो N A H C O three से नहीं, वह कौन सा है? तो ये हो जाएगा option number A C O two. एक पिंड को ऊपर की ओर ए त्वरण से फेंकने पर इसका प्रभाव त्वरण है, तो इसका हो जाएगा option number C A minus G. यदि एक वस्तु का ताप 140 डिग्री फ़ारेनहाइट है तब इसका ताप सेंटीग्रेड में क्या होगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 60 डिग्री। किसी द्रव में ध्वनि तरंगों की चाल होती है, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए माध्यम के आयतन प्रत्यास्था गुणांक के वर्गमूल के अनुपाती होता है। पारा कांच को गीला नहीं करता, द्रव का यह गुण कहलाता है, यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आसंजन। जब किसी पिंड को एक निश्चित बिंदु के परितः एक तल में घुमाया जाता है तो उसके कोणीय संवेग की दिशा होगी, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी घूर्णन तल पर लंब रेखा। स्थिर अवस्था से चलकर एक कण 6 सेकंड तक स्थिर त्वरण अनुभव करता है। यदि यह कण पहले 2 सेकंड में एस वन दूरी, अगले 2 सेकंड में एस टू दूरी तथा अंतिम 2 सेकंड में एस थ्री दूरी चलता है तो एस वन, एस टू और एस थ्री का मान क्या होगा? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 135। जब सरल लोलक का आयाम बढ़ जाता है तो इसका आवर्तकाल क्या होता है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अपवर्तित रहता है। इकाई आवर्धन के लिए 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण से वस्तु की दूरी होगी, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 40 सेंटीमीटर। एक वस्तु का भार वायु में 25 ग्राम है, जल में 20 ग्राम है, वस्तु का घनत्व क्या होगा? इसका हो जाएगा 5 ग्राम। जब आंखों में धूल जाता है तो इसका कौन सा अंग सूज जाता है और गुलाबी हो जाता है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नेत्रश्लेष्मा यानी कंजक्टिवा। नवजात शिशु को ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन निम्न में से किन रोग से प्रतिरक्षित करने के लिए लगाई जाती है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कुकुर खांसी, टिटनेस और डिप्थीरिया। निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर को संक्रमण के विरुद्ध संघर्ष करने में सहायता करते हैं? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी श्वेत रुधिर कोशिका यानी डब्ल्यूबीसी। ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज के कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरित होने को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वायु शोषण कहते हैं। यहाँ पे मिलान करने के लिए दिया गया है, तो आइए पहले पूरा क्वेश्चन देखते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
विषैले सर्पों में विष ग्रंथि परिवर्तित होती है, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लार ग्रंथि से। निम्नलिखित में से कौन परजीवी है? अमीबा प्रोटियस, यानी ऑप्शन नंबर ए। वास्तविक नाभिक पाए जाते हैं, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उच्च पादप कोशिका में। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि मानव शरीर में पाई जाने वाली द्वितीय सबसे बड़ी ग्रंथि है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अग्न्याशय, यानी पेनक्रियाज। निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जावा। जमीन में पानी के निस्यंदन की प्रक्रिया को ब्लैंक्स के रूप में जाना जाता है, तो किसके रूप में जाना जाता है? Option number D. निम्नलिखित में से क्या एक एस्टर है? इसका हो जाएगा option number C, C S three C double O C two H five. मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जांघ की हड्डी यानी फीमर। अजंता की गुफा कहाँ स्थित है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र में। भारतीय निर्वाचन आयोग के अनुसार राजनीतिक दल चुनाव पूर्व की किस अवधि में अपना घोषणा पत्र जारी नहीं कर सकते हैं? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 48 घंटे। सोलहवीं लोकसभा के अध्यक्ष का नाम क्या था? तो इसका हो जाएगा option number D Sumitra Mahajan. निम्न में से कौन सा एक देश भूतपूर्व यूएसएसआर का हिस्सा नहीं था? ये हो जाएगा option number B Finland USSR का हिस्सा नहीं था। निम्नलिखित में से कौन से स्वतंत्रता सेनानी का संबंध काकोरी रेलगाड़ी डकैती कांड से नहीं था? इसका हो जाएगा option number C Bhagat Singh का। निम्न में से कौन भारत में सबसे नवीनतम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र है? तो ये हो जाएगा option number B Kudankulam. Wealth of Nation नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये हो जाएगा option number A Adam Smith. Manora का किला कहाँ स्थित है? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु में। कुल स्थित लागत और कुल परिवर्तनीय लागत का योग कहलाता है। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कुल कीमत। पल्लव किनके सामंत थे? तो ये थे ऑप्शन नंबर सी सातवाहन के। भारत में मुस्लिम राज्य की स्थापना का मार्ग किस युद्ध से प्रशस्त हुआ? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तराइन के युद्ध से। अलाउद्दीन को मलिक काफूर की प्राप्ति हुई, कहाँ से हुआ था? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी से, गुजरात विजय के बाद। कर के अंतिम भार को कहा जाता है, यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करापात। रामेश्वर द्वीप को भारतीय मुख्य भूभाग से निम्नलिखित में से कौन सा अलग करता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पंबन द्वीप। धरातल के नीचे खड़े ढाल वाले गुंबदकार रूप में लावा का जमाव कहलाता है, यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बैथोलिथ। मराठा का उत्थान इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शिवाजी के काल में हुआ। स्पेक्ट्रम में किस रंग के प्रकाश का तरंगदैर्ध्य अधिकतम होता है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लाल का। निम्नलिखित में से किसमें जीरो डिग्री अक्षांश और जीरो डिग्री देशांतर की भौगोलिक स्थिति है? यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दक्षिणी अंध महासागर में। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, असम में। तिब्बत पठार का सबसे अच्छा उदाहरण है। यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अंतर पर्वतीय पठार। शब्द कॉमेट प्राचीन खाली स्थान शब्द से आया है, जिसका अर्थ लंबी पूंछ वाला तारा है। तो ये कौन से प्राचीन शब्द है? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यूनानी। भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों के अंतर्गत समानता का अधिकार का उल्लेख किया गया है? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद चौदह से अठारह। त्रिस्तरीय पंचायत राज व्यवस्था की अनुशंसा की गई थी, यह हो जाएगा option number B, Balwant Rai Mehta समिति में। लोकसभा का विरोधी दल का पहला मान्यता प्राप्त नेता कौन था? यह हो जाएगा option number C, Y V Chavan. Periyar जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केरल में। अंतर्राष्ट्रीय मानक संस्था आईएसओ का मुख्यालय कहाँ पर है? यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जिनेवा। इनमें से गलत को छाटिए, इनमें से देखिए गलत को छाटना है, कौन सा गलत है? तो इनमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चित्रकला का उत्थान काल इल्तुतमिश, ये गलत है। भारत को कहा गया है, भारत को क्या कहा गया है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राज्यों का संघ। सेंटर फॉर एडवर्ड टेक्नोलॉजी का मुख्यालय कहाँ है? यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इंदौर में। भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है, कैसे भारतीय नागरिकता प्राप्त नहीं की जा सकती है? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भारतीय बैंक में धन जमा करके। निम्नलिखित में से किसे द्वितीय सदन कहा जाता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लोकसभा को। महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पावापुरी में। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित हुआ था, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1904 में। बांग्लादेश को स्वतंत्रता प्राप्ति के समय पाकिस्तान का शासक कौन था? यह हो जाएगा option number B, Yahya Khan. Mahatma Gandhi ने किस आंदोलन के दौरान भूख हड़ताल को सर्वप्रथम सत्याग्रह के रूप में प्रयोग किया? यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अहमदाबाद सत्याग्रह में। बंगाल की खाड़ी के उष्णकटिबंधीय चक्रवात को सामान्यतः कहा जाता है, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, टोर्नेडो। लघु ज्वार भाटा यानी नीप टाइड पैदा होता है, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक महीने में एक बार। एपीकल्चर निम्न में से किसके उत्पाद की वैज्ञानिक विधि है? यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शहद। भारत में उच्च न्यायालय सबसे पहले कहाँ स्थापित हुए थे? यह हो जाएगा option number B, Calcutta, Madras और बॉम्बे।
आगे मैथ का क्वेश्चन, आदमी एक दीवार 8 दिन में पेंट कर सकता है, यदि पेंटिंग के काम को 4 दिन में समाप्त करना हो तो कितने आदमी और लगाने पड़ेंगे? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 10। वैध मुद्रा का अर्थ, ये हो जाएगा option number D currency note. किस अधिनियम के द्वारा मुसलमानों को पृथक निर्वाचन का अधिकार मिला? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भारत सरकार अधिनियम 1909। लेखानुदान यानी वोट ऑन अकाउंट का अर्थ है, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी विनियोजन विधेयक के पारित होने तक अनुदान के लिए मांगों के संबंध में व्यय करने के लिए विधायी स्वीकृति। अवमूल्यन आयात को क्या बनाता है? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी महंगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आपका ये आज का सेट कंप्लीट होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।